Hello friends, welcome to my YouTube channel Exam Soch पर। फ्रेंड्स, mp patwari की अब तक जितनी भी शिफ्ट हुई हैं उन सभी शिफ्ट में जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, साथ में वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम, एग्जाम में अगली शिफ्ट में पूछे जा सकते हैं, वही क्वेश्चन भी आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, इससे आपको एक हिंट मिलेगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और कौन-कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। साथ में अगर एग्जामिनर इन क्वेश्चंस को रिपीट करता है तो आप उन्हें इजीली कर लेंगे क्योंकि आपको ये ऑलरेडी पता होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, हाइड्रोमीटर की खोज किसने की थी? तो हाइड्रोमीटर की खोज की थी निकोलसन ने। निकोलसन ने की थी हाइड्रोमीटर की खोज और ये 27 मार्च के शिफ्ट में पूछा, पूछा गया था, 27 मार्च के फर्स्ट शिफ्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपेक्षिकता का सिद्धांत किसने दिया था? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया था अपेक्षिकता का सिद्धांत। और एक क्वेश्चन अल्बर्ट आइंस्टाइन पूछा जा चुका है जो कि E बराबर एम सी स्क्वायर, E बराबर एम सी स्क्वायर जो फार्मूला है ये अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया था और ये पहले ही पूछा जा चुका है, तो आप अल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में थोड़ा जान लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूलैंड्स में कितने तत्वों का, को वर्गीकृत किया गया है? 56 तत्वों को वर्गीकृत किया गया है न्यूलैंड्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी को पहली बार जेल कब हुई थी? 10 जनवरी 1908 में पहली बार जेल हुई थी महात्मा गांधी को, 10 जनवरी 1908 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा गया था भारत भवन का वास्तुकार कौन था? तो चार्ल्स कोरिया था भारत भवन का वास्तुकार, Charles Correa. Next question, Madhya Pradesh में शिशु मृत्यु दर वर्तमान में कितनी है? 43 से मध्य प्रदेश में वर्तमान में शिशु मृत्यु दर 43। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैन्य अभ्यास से प्रश्न पूछा गया था दोस्तों एक, और इस एक क्वेश्चन पूछा गया था संस्था के बारे में। स्पष्ट तरीके से किसी को पता नहीं था इसके बारे में कि कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है, बट इसी से रिलेटेड दो क्वेश्चन पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक सीमा किस राज्य के साथ लगती है? उत्तर प्रदेश के साथ सबसे ज्यादा लगती है मध्य प्रदेश की सीमा, उत्तर प्रदेश के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोमीटर से क्या मापते हैं? तो तरल पदार्थों के घनत्व को मापता, मापा जाता है हाइड्रोमीटर से, तरल पदार्थों के घनत्व मापा जाता है हाइड्रोमीटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंत्रिका तंत्र की कौन सी ज्यादा उत्तेजक कोशिकाएं रहती हैं? न्यूरॉन से सबसे ज्यादा उत्तेजक कोशिकाएं रहती हैं तंत्रिका तंत्र की। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैमूर श्रेणी किस राज्य में आती है? तो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार में कैमूर श्रेणी आती है, इन तीन राज्यों में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1999 में कौन सा टाइगर रिजर्व बनाया गया था? पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व ऑप्शन में था और यही इसका करेक्ट आंसर भी है। पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व 1999 में बनाया गया था। Next question, international finance corporation जिसे आईएफसी भी कहते हैं की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 20 जुलाई 1956 में हुई थी आईएफसी की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सामर्थ्य योजना किससे संबंधित है? तो वस्त्र उत्पादन में वृद्धि से और लोगों को प्रशिक्षित करने से प्रशिक्षित करने से संबंधित है सामर्थ्य योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पूछा गया था भारत में मिसाइल परीक्षण से संबंधित जो था, भारत में मिसाइल परीक्षण से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था और एलपीजी और सीएफसी से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था। आपके 27 मार्च की जो शिफ्ट थी उसमें पूछा गया था एलपीजी और सीएफसी से संबंधित क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था किलोबाइट में किसको मापते हैं? तो किलोबाइट में मेमोरी को मापते हैं। आप सभी ने सुना होगा कि ये इतने स्टोरेज की मेमोरी है, 26 स्टोरेज, 56 स्टोरेज की, तो मेमोरी को मापते हैं किलोबाइट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था राउटर क्या काम करता है? तो राउटर क्या है? एक नेटवर्किंग उपकरण है, नेटवर्किंग इक्विपमेंट है राउटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉडेम क्या है? तो मॉडेम एक नेटवर्किंग डिवाइस है, मॉडेम नेटवर्किंग डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था क्लोरीन पर ओजोन क्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा? तो क्लोरीन पर जब ओजोन क्रिया कराते हैं तो ओजोन अणुओं का नष्ट हो जाता है, ओजोन अणुओं का नष्ट हो जाता है क्लोरीन की क्रिया कराने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैल्शियम सल्फाइड का फार्मूला पूछा गया था, तो सी ए एस ओ फोर होता है कैल्शियम सल्फाइड का फार्मूला। नेक्स्ट क्वेश्चन, CFC को फ्रिज में डालना क्यों बंद कर दिया गया? तो सीएफसी ओजोन परत को क्षति पहुंचाती है, ओजोन परत को क्षति पहुंचाती है सीएफसी। और दोस्तों सीएफसी का फुल फॉर्म होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है सीएफसी का फुल फॉर्म, और ये इसका फुल फॉर्म आपके अगले चैप्टर में पूछा जा सकता है, तो आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की रोशनी से हमारे शरीर को क्या मिलता है? तो सूर्य की रोशनी से हमारे शरीर को विटामिन डी मिलता है, आप सभी जानते होंगे vitamin D. Next question, Satpura राष्ट्रीय उद्यान नर्मदा नदी की किस दिशा में है? दक्षिण दिशा में है नर्मदा नदी के, नर्मदा नदी के दक्षिण दिशा में है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। अगला क्वेश्चन पूछा गया था खजुराहो मंदिरों का निर्माण कब हुआ था? तो 950 से 1050 ईस्वी में हुआ था खजुराहो मंदिर का निर्माण, 950 से 1050 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश भारत के किस भाग में स्थित है? मध्य भाग में स्थित है, आप सभी को पता होगा, मध्य प्रदेश मध्य भाग में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था चंदेल वंश ने कब से कब तक शासन किया था? तो 8वीं और 13वीं शताब्दी तक इन्होंने शासन किया था, 8वीं और 13वीं शताब्दी तक चंदेल चंदेल वंश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश जल निगम का गठन कब हुआ था? 6 जून 2012 में हुआ था मध्य प्रदेश जल निगम का गठन, 6 जून 2012 में। अगला क्वेश्चन, नसीर अमीनुद्दीन डागर का संबंध कहाँ से है? इंदौर से है इनका संबंध, नसीर अमीनुद्दीन डागर का संबंध इंदौर से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन परत से क्या होता है? तो ओजोन परत क्या करती है? पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है, वरना अगर पराबैंगनी किरणें पृथ्वी पर आ जाएं तो सब कुछ नष्ट कर देंगे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नदी अपने स्रोत से उत्तर की ओर दक्षिण पूर्वी राजस्थान में राज्य में बहती है? तो कौन सी नदी है वो? चंबल नदी है जो बहती है, चंबल नदी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, खेड़ा किसान आंदोलन किन नेताओं के नेतृत्व में हुआ था? तो खेड़ा किसान आंदोलन किन नेताओं के नेतृत्व में हुआ था? गांधी जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में हुआ था। गांधी जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में आता है? राजगढ़ में आता है नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य, राजगढ़ में, राजगढ़ में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से किस जिले की सीमा लगती है? छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से बालाघाट जिले की सीमा लगती है, मध्य प्रदेश की बालाघाट जिले की। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2019 तक उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार भारत में कितने राष्ट्रीय उद्यान स्थित हैं? तो 104 राष्ट्रीय उद्यान है 2019 के आंकड़ों के अनुसार, 104 राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मकबूल फिदा हुसैन किसके लिए प्रसिद्ध हैं? तो ये चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है, मकबूल फिदा हुसैन चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की स्थापना किस वर्ष एक वैधानिक निकाय के रूप में की गई थी? उन्नीस सौ बानवे में की गई थी सेबी की स्थापना, 1992 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहां से हुई थी? यूनान की राजधानी एथेंस से शुरुआत हुई थी ओलंपिक खेलों की, एथेंस से। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में कितने आदिवासी विकास खंड हैं? 89 विकास खंड है, नवासी विकास खंड है मध्य प्रदेश में, नवासी विकास खंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबल, चंबल संभाग में कौन सा जिला नहीं आता है? चंबल संभाग में कौन सा जिला नहीं आता है? सीहोर जिला नहीं आता है चंबल संभाग में। ऑप्शन में दिया गया था सीहोर जिला जो कि करेक्ट था, इसके अलावा और भी जिला हैं जो नहीं आते, लेकिन ऑप्शन में सीहोर दिया गया था जो करेक्ट आंसर था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन सी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक अम्ल होता है विटामिन सी का रासायनिक नाम, एस्कॉर्बिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बेकिंग सोडा का सूत्र। तो बेकिंग सोडा का सूत्र क्या होता है? N A H C O three होता है बेकिंग सोडा का सूत्र, और इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट आपके अगले शिफ्ट में पूछा जा सकता है, तो आप याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था अग्निशामक यंत्र में किस गैस का उपयोग होता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड का यूज होता है अग्निशामक यंत्रों में, कार्बन डाइऑक्साइड का। नेक्स्ट क्वेश्चन, गीला कचरा कौन से कलर के डब्बे में डाला जाता है? हरा डस्टबिन में डाला जाता है गीला कचरा, हरे डस्टबिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, AIDA का पूरा नाम क्या है? AIDA का पूरा नाम पूछा गया था, तो अटेंशन इंटरेस्ट डिजायर एक्शन होता है AIDA का पूरा नाम, अटेंशन इंटरेस्ट डिजायर एक्शन होता है इसका पूरा नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, F12 Microsoft के लिए किस लिए उपयोग किया जाता है? F12 Microsoft में किस लिए उपयोग किया जाता है? तो ये फाइल सेव करने में उपयोग किया जाता है, फाइल सेव करने के लिए F12 का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था XML क्या है? तो XML क्या है? मार्कअप भाषा है, XML markup भाषा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था वीपीएन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क होता है वीपीएन का full form, virtual private network. दोस्तों फुल फॉर्म से एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और हमने इस वीडियो में selected most important full form रखे हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो फर्स्ट फुल फॉर्म है रोम का फुल फॉर्म। रोम का फुल फॉर्म होता है read only memory. CPU, CPU का फुल फॉर्म तो, तो आप शायद जानते होंगे कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है यूआरएल का फुल फॉर्म। यूएसबी, यूएसबी का फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। इसके अलावा वायरस का फुल फॉर्म मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वायरस का full form vital information resource under siege होता है वायरस का फुल फॉर्म। टीसीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होता है टीसीपी का फुल फॉर्म। यूपीएस का फुल फॉर्म मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यूपीएस का full form. Uninterruptible power supply होता है यूपीएस का full form. Uninterruptible power supply होता है यूपीएस का फुल फॉर्म। इसके अलावा साटा, एसएटीए का फुल फॉर्म होता है serial advanced technology attachment. RAM का फुल फॉर्म होता है random access memory. SMPS का full form switched mode power supply होता है एसएमपीएस का फुल फॉर्म। इसके अलावा सीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो कॉम्पैक्ट डिस्क होता है सीडी का फुल फॉर्म। और डीवीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? डिजिटल वर्सटाइल डिस्क होता है डीवीडी का फुल फॉर्म। सीआरटी का फुल फॉर्म होता है कैथोड रे ट्यूब। इसके अलावा डीईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? डिजिटल इक्विपमेंट कॉर्पोरेशन होता है डीईसी का फुल फॉर्म। एसएपी का फुल फॉर्म क्या होता है? सिस्टम एप्लीकेशन एंड प्रोडक्ट्स होता है एसएपी का full form. PNG most important है पीएनजी का full form, portable network graphics होता है पीएनजी का फुल फॉर्म। और दोस्तों पीएनजी इमेज का एक्सटेंशन भी है, तो आप ये भी याद रखिएगा। इनपुट आउटपुट से एक या दो क्वेश्चन आपके कुछ शिफ्ट में पूछे गए हैं क्वेश्चन और आपके अगले शिफ्ट में पूछे जा सकते हैं, तो इनपुट आउटपुट भी आउटपुट भी हम देख लेते हैं। इनपुट डिवाइस में कौन कौन आते हैं? तो कीबोर्ड इनपुट डिवाइस है, इसके अलावा ऑप्टिकल पेन भी एक इनपुट डिवाइस है, जॉयस्टिक इनपुट डिवाइस है, स्कैनर भी इनपुट डिवाइस है, इसके अलावा बारकोड रीडर भी एक इनपुट डिवाइस है। और आउटपुट डिवाइस में कौन कौन आ जाते हैं? तो headphones, headset, screen, laser printer, plotter, inkjet printer और स्पीकर्स, ये आउटपुट डिवाइस हैं। इधर के जितने भी हैं आउटपुट डिवाइस हैं और ये सारे के सारे इनपुट डिवाइस हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ डिवाइस होते हैं जो इनपुट और आउटपुट दोनों तरह से यूज किए जाते हैं, जैसे कि डिजिटल कैमरा। डिजिटल कैमरा को इनपुट और आउटपुट दोनों तरह से यूज किया जाता है। पेन ड्राइव भी इनपुट आउटपुट की तरह से यूज किया जाता है। Touch screen, CD, DVD, fax, webcam और मॉडेम, ये इनपुट आउटपुट तरह से यूज होने वाले डिवाइस हैं, जो आपके एग्जाम में पूछ लेता है कि कौन कौन से डिवाइस हैं जो इनपुट और आउटपुट डिवाइस की तरह यूज होते हैं। तो ये सारे के सारे इनपुट और आउटपुट डिवाइस की तरह यूज होते हैं, आप याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है वारेन हेस्टिंग के ऊपर किसने केस दर्ज करवाया था? नंद कुमार ने केस दर्ज दर्ज करवाया था वारेन हेस्टिंग के ऊपर, नंद कुमार ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? वारेन हेस्टिंग पर चलाया गया था महाभियोग का मुकदमा, वारेन हेस्टिंग पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? तो 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी भोपाल गैस त्रासदी, 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ सत्तासी में कनाडा में किस प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किया गया था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किया गया था उन्नीस सौ सत्तासी में, कनाडा में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी कि एनआईसी की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई थी एनआईसी की स्थापना, 1976 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में केंद्रीय वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो डॉक्टर अनंत बी नागेश्वरन है। वर्तमान में भारत के केंद्रीय वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार डॉक्टर अनंत बी नागेश्वरन है। नेक्स्ट, राज्यपाल से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, स्पष्ट तरीके से किसी को पता नहीं था कि कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है, बट राज्यपाल से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का मोती महल किसे कहते हैं? तो रामनगर किला, जिसे मंडला किला भी कहते हैं, इसे मध्य प्रदेश का मोती महल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा गया था डॉक्टर लीला जोशी को पद्मश्री किस क्षेत्र में उनके योगदान के लिए सम्मानित किया गया है? पद्मश्री किस क्षेत्र में दिया गया है डॉक्टर लीला जोशी को? तो दवा या चिकित्सा के क्षेत्र में दिया गया है, दवा और चिकित्सा के क्षेत्र में दिया गया है डॉक्टर लीला जोशी को पद्मश्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त ने कहां पर शासन किया था? पाटलिपुत्र में किया था चंद्रगुप्त ने शासन, पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुक्तागिरी में कितने मंदिर हैं? मुक्तागिरी में कितने मंदिर हैं? बावन मंदिर हैं मुक्तागिरी में, 52 मंदिर हैं मुक्तागिरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था पाताल पानी जलप्रपात कहां पर स्थित है? महू इंदौर में स्थित है पाताल पानी जलप्रपात, महू इंदौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्रगुप्त ने किसको हराया था? नागसेन को हराया था समुद्रगुप्त ने, नागसेन को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था अंतर्राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार किस महिला को दिया गया है? तो किसे दिया गया है अंतर्राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार? पत्रकार मेघा राजगोपालन को दिया गया है अंतर्राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार, मेघा राजगोपालन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओम प्रतिरोध का एसआई मात्रक पूछा गया था। प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है ओम, ओम होता है प्रतिरोध का एसआई मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर में मेमोरी कितने प्रकार की होती है? तो कितने टाइप की होती है कंप्यूटर में मेमोरीज? तीन प्रकार की होती है कंप्यूटर में मेमोरी, तीन प्रकार की। नेक्स्ट क्वेश्चन, बायोगैस किसकी अनुपस्थिति में बनेगी? ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में बनती है बायोगैस, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, शौचालय में कौन सा पदार्थ उपयोग किया जाता है? कांच का प्रयोग किया जाता है शौचालय में। ऑप्शन में दिया गया था कांच, और कांच ही इसका करेक्ट आंसर था, आंसर था जो शौचालय में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिंटर किस तरह की डिवाइस है? तो प्रिंटर किस तरह की डिवाइस है आप अभी पढ़ चुके हैं, ये एक आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटर आउटपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीपीई का पूरा नाम क्या है? तो पीपीई का पूरा नाम क्या है? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होता है पीपीई का पूरा नाम, public private partnership. Next question, Bhagat Singh को फांसी कब दी गई थी? भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 में दी गई थी भगत सिंह को फांसी, 23 मार्च 1931 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सिंधिया साम्राज्य के समय ग्वालियर राजधानी कब बनाई गई थी? 1810 में बनाई गई थी। सिंधिया साम्राज्य के समय ग्वालियर को राजधानी बनाया गया था 1810 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास भारत और किसके बीच होता है? भारत और सिंगापुर के बीच होता है सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास, भारत और सिंगापुर के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो मौलिक अधिकार कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अनुच्छेद 12 से 35 के अंतर्गत आता है, आप सभी को शायद पता होगा। मौलिक अधिकार अगर आपके एग्जाम में पूछा गया है तो मौलिक अधिकार से संबंधित और भी क्वेश्चन आपके अगले शिफ्ट में पूछे जा सकते हैं। तो सातवां मौलिक अधिकार जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, सातवां मौलिक अधिकार संपत्ति का अधिकार था, जिसे चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा वैधानिक अधिकार बना दिया गया। और मौलिक अधिकारों को कहाँ से लिया गया है? तो अमेरिका के संविधान से अपनाया गया है। मौलिक अधिकारों को अमेरिका के संविधान से लिया गया है। आपके अगले शिफ्ट में यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, तो आप याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।